नमश्कार दिव्य हिंदू सास्त्र में आपका स्वागत है धिरेंद्र कृष्ण सास्त्री ने अपने प्रवचन के दौरान यहां बताया कि हमें जीवन कैसे जीना चाहिए जिंदगी जीने का सही तरीका क्या है आईए समझते हैं जीवन भगवान द्वारा प्रदान किया हुआ एक बहुत ही अद्भूत और प्यारा उपहार है और इस दुनिया को और भी सुन्दर और प्यारा बनाने के लिए आपको इस खुबसूरत दुनिया में भेजा गया है माना कि जीवन एक काटो भरा सफर है इस सफर में दुख, दर्द, गम और परिशानिया भी है लेकिन जीवन एक रंगोली की तरह है जिसमें कुछ चटक रंग खुशियों के हैं तो कुछ फीके रंग गम के हैं कुछ गहरे रंग प्यार के हैं तो कुछ हलके रंग गिले शि माना कि यह सफर काफी उतार चड़ाओं से भरा हुआ है लेकिन यह उतार चड़ाओं इस सफर को और भी खुबसूरत बनाते हैं बागेश्वर्द हम सरकार ने आगे यह कहा कि जादा तर लोग दुनिया में जीवन जीने का सही तरीका नहीं जानते तो आईए समझते हैं जिन्दगी जीने का सही तरीका क्या है जिससे हम इस जिन्दगी को और भी खुबसूरत बना सकते हैं हम सब के पास इस दुनिया में एक सिमित समय होता है और जितना भी होता है वह कम मालूम होता है इस दुनिया में इतना कुछ है देखने के लिए, जानने के लिए और महसूस करने के लिए, कि आपके पास थोड़ा भी वक्त नहीं है बरबाद करने के लिए, आप इस वक्त का चाहे तो सही उपयोग कर सकते हैं, या तो इसे युँँ ही व्यर्थ कर सकते हैं, इसलिए हमें हर दिन कुछ नया सोचना और कुछ नया करते रहना चाहिए और हमें नई नई चीजे सिखनी चाहिए क्यूंकि किसी काम को न करके पश्थाने से कही बहतर है कि उसे करके पश्थाना क्योंकि यदि उस काम को करके आपको कुछ भी ना मिले तो उससे आपको तजुर्बा जरूर मिलता है और यह जीवन में बहुत किम्ती होता है इससे आपको सही और गलत के बीच का फर्क समझ में आता है आप गलती करने से ना डरें गलती करके ही मनुष्य सीख सकता है आगे उन्होंने यह बताया सबसे आप उतना ही प्रेम करें जितना कि आप खुझ से करते हैं सबकी इज़द करें और सबकी मदद करें सबसे प्यार करना सीखे, क्योंकि इस दुनिया में प्यार की बहुत कमी है, इसकी सब को बहुत ज़दूरत है, जीवन में किसी भी काम को करने में संकुच ना करे, जब भी दिल करे तो उसे कर ले, हर रोज खुल कर जिये, हमेशा बजपना और मासुमियत जिन्दा रखे, क्य क्यूंकि जिस दिन ये बझपना चला जाता है उस दिन आपकी मासुमिख चली जाती है और मासुमिख चले जाने से जिंदगी का मज़ा भी चले जाता है आप अपने भविश्य के बारे में सोचिये लेकिन उसकी चिंपा ना करें और अपने बीते हुए दिन को याद करके परेशान ना होई जिन्दगी में कभी अच्छे दिन आएंगे और कभी बुरे दिन भी आते हैं अच्छे दिनों में घमंड ना करें और बुरे दिनों में निराश ना होई क्योंकि जिन्दगी में अच्छे और बूरे दिन हमेशा मौसम की तरह बदलते रहते हैं सफलताएं आपको आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करती हैं और असफलताएं आपको और सिखने का मौका देती हैं इसलिए असफल होने से ना घब रहें उनसे सीखें और जीवन में आगे बढ़ें खुशिया बाटते रहें और कभी किसी को दुखी ना करें आप अपने व्यवहार से इस दुनिया को और भी खुबसूरत बनाने की कोशिश करें और जो मनुष्य इस तरीके से अपने जीवन को व्यतीत करता है उसके लिए यह जिन्दगी एक खुबसूरत सफर बन जाती है जीवन को सत्यता, शुबता, सुन्दर्ता, खुशियां, प्रेम, उस्रव, सकारात्मक्ता से भर दें ताकि जब आपको मौत भी आए तो आपको किसी बात का गम ना हो अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक एंड शेयर कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें इस प्रकार की वीडियो प्राप्त होती रहेगी धन्यवाद